हे गाइस, कैसे आप सब लोग, स्वागत है आप लोग Spidyverse Gamerz पे। सो इस वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला कैसे आप अपने PojavLauncher या फिर अपने माइनक्राफ्ट जावा एडिशन Android में डाउनलोड कर सकते हैं parasite mod. तो आप जैसे कि आप देख ही सकते हैं, मैं यहाँ पर पैरासाइट से हर तरफ से घिरा हुआ हूँ और ये मॉड बहुत ज़्यादा एफिशिएंटली काम करता है। अगर आपका एक अच्छा खासा मोबाइल है, अगर आपका तीन जी बी रैम का भी मोबाइल है तो आराम से ये वाला चल जाएगा मॉड। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने सारे पैरासाइट्स मेरे हर तरफ घिरे हुए हैं और इनकी स्पीड और इनकी जो मतलब अटैक डैमेज ये बहुत ज़्यादा है, एक नॉर्मल मतलब कि कोई मॉब के मुताबिक बहुत ज़्यादा डैमेज करते हैं भाई साहब ये। इनसे बच पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। अगर आप इनसे बचना चाहते हैं तो आप एक काम कर सकते हैं, आप पानी में कूद सकते हैं, क्योंकि पानी में इनकी स्पीड बहुत ज़्यादा कम हो सकती है। और ये देखिए मुझे कितना डैमेज कर रहा है, मुझे दो शॉट में ही मेरा पूरे हेल्थ ख़त्म हो गया, मैं यहीं पर डेड हो चुका हूँ। जैसे आप देख ही सकते हैं यहाँ पर मैं रिस्पॉन हुआ हूँ। और अब यहाँ पर अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए ये रहा बॉस इनका। ये एक्चुअली, अ, बहुत सारे बॉस है इस मॉड में, लेकिन ये हमारा एक बिग स्पाइडर मॉब, ये भी बहुत बड़ा मॉब है, बहुत इसे टफ है इसे हराना। और इस ये हमेशा कोई ना कोई पैरासाइट इस तरीके से स्पॉन करता रहता है, इसलिए इसे हराना बहुत ज़्यादा टफ है इस तरीके में। और अगर आपको ये वाली जो मॉड है इसे डाउनलोड करना है ना, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। सीधा चलते हैं इसके डाउनलोडिंग प्रोसेस में। तो सबसे पहले आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में जाना है, डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी मीडिया फायर की, आपको इसको क्लिक करके उसे डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड कर, करने के बाद आपको सिंपली अपना ZArchiver खोलना है। ZArchiver के डाउनलोड फोल्डर में आपको ये वाली फाइल आपको मिल जाएगी। उसके बाद आपको सिंपली इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने की जो प्रोसेस है वो एकदम सिंपल है, आपको एक बार इसके ऊपर टैप करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर एक बार टैप करते हैं ना, आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको एक्सट्रैक्ट here के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर एक्सट्रैक्ट here के ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पर एक्सट्रैक्शन चालू हो जाएगा। जैसे यहाँ पर आपका एक्सट्रैक्शन कंप्लीट होगा, यहाँ पर आपको एक ऐसा फोल्डर मिलेगा parasite mod करके। आपको इसके अंदर आपको चले जाना है। इस मॉड के अंदर आपको अलग-अलग तरीके के मॉड्स मिलेंगे और कॉन्फ़िग मिलेगा। तो सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं कि कितने सारे मॉड्स हैं यहाँ पर। आपको सिंपली यहाँ पर जो भी ये जिप वाले मॉड्स हैं ना, एक एक करके इन्हें सेलेक्ट करते रहना है। इन सबको आपको एक एक करके यहाँ से कट कर लेना। तो मैं पहले यहाँ से सिलेक्ट ऑल कर लेता हूँ और इस कॉन्फ़िग फाइल को आप यहाँ छोड़ दीजिए, इसे कट अभी नहीं करना है। तो सबसे पहले ये सारे जो जार फाइल्स हैं ना, इसे आप यहाँ से कट कर लीजिए। कट करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर कट का ऑप्शन मिल रहा है और यहाँ पर आपको थ्री डॉट का एक ऑप्शन मिल रहा होगा ऊपर में, यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको, अ, सेटिंग्स का ऑप्शन मिल रहा है, सेटिंग्स पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको फाइल लिस्ट का ऑप्शन मिल रहा है, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आप आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा शो हिडन फाइल्स, इसे आपको इनेबल करना है। इसे आप ऑफ अगर रखें तो आप आगे वाले प्रोसेस नहीं कर पाएंगे। ये प्रोसेस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, इसलिए इसे ज़रूर कीजिएगा। जैसे आपका ये इनेबल हो जाए शो हिडन फाइल्स, आपको बैक आना है। बैक आने के बाद सिंपली आपको अपना जो डिवाइस मेमोरी है वहाँ पर जाना है। डिवाइस मेमोरी में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक फ़ोल्डर सर्च करना है जिसका नाम है गेम्स। तो यहाँ पर आपको मेरा गेम्स का ये देखिए फ़ोल्डर यहाँ मुझे मिल चुका है। इसके अंदर आपको जाना है। गेम्स के फोल्डर के अंदर आपको मिलेगा PojavLauncher. PojavLauncher के फोल्डर के अंदर आपको मिलेगा डॉट माइनक्राफ्ट। डॉट माइनक्राफ्ट के अंदर आपको मिलेगा एक फोल्डर जो है मॉड्स का। तो यहाँ पर मैं अपना ढूंढ लेता हूँ मॉड्स का फोल्डर। तो ये देखिए यहाँ पर गाइस गाइस मेरा जो मॉड्स का फोल्डर है यहीं पर है। इसके अंदर आपको जाना है और इसे पेस्ट कर देना है। आपके सारे मॉड्स यहाँ पर हो चुके हैं इंस्टॉल। बस अब आपको एक और स्टेप यहाँ पर करना है। यहाँ पर आपको जाना है अपने डाउनलोड के फोल्डर में वापस से, और यहाँ पर आपको वही पैरासाइट मोड के अंदर वापस से जाना है। और ये जो कॉन्फ़िग फाइल है ना, इसे यहाँ से आपको कट करना है। और यहाँ से कट करने के बाद सिंपली आपको वापस से अपने डिवाइस मेमोरी में जाना है। फिर आपको वापस से गेम्स के फोल्डर में जाना है। गेम्स के फोल्डर आपको वापस से PojavLauncher में जाना है। PojavLauncher के अंदर वापस से आपको डॉट माइनक्राफ्ट के अंदर जाने के बाद, डॉट माइनक्राफ्ट के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली इसे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करते ही यहाँ पर आपको जो अप्लाई ऑल फाइल्स लिखा हुआ है ना, उसके ऊपर टिक मार्क करना है, यहाँ पर रिप्लेस के ऊपर क्लिक कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर इसे पूरी तरीके से पेस्ट होने दीजिए। जैसे ही आपका पेस्ट हो जाए, आपका सब काम यहाँ पर हो चुका है। सिंपली आप अपना PojavLauncher ओपन कर सकते हैं। तो मैं जल्दी से अपना PojavLauncher ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपना PojavLauncher ओपन कर लिया है। तो अब यहाँ पर आपको अपना वर्जन सेलेक्ट करना है, तो आप 1.12.2 सेलेक्ट कीजिएगा फोर्ज वर्जन के साथ। तो अगर आपको फोर्ज वर्जन नहीं है आपका इंस्टॉल है तो आप जाके जल्दी से इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आपको सिंपली प्ले के ऊपर क्लिक कर देना है। प्ले के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पर आपका गेम ओपन होने लगेगा। तो इस गेम को पूरी तरीके से ओपन होने दीजिए। तो यहाँ पर मेरा जो गेम है वो ओपन हो चुका है। तो सिंपली आपको सिंगल प्लेयर के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर अपना एक वर्ल्ड क्रिएट कर लीजिए। तो अब यहाँ पर वर्ल्ड क्रिएट मैं करूँगा क्रिएटिव में, ताकि मैं आपको बहुत सारी चीज़ यहाँ पर एक्सप्लोर करके दिखा सकूँ। उसके बाद आपको जाना है और मोर अदर फाइल्स की तरफ, मतलब कि और उसके अदर ऑप्शंस में। तो यहाँ पर आप अपना वर्ल्ड टाइप लॉस्ट सिटीज़ रख सकते हैं अगर आपको एक मैप चाहिए तो। लॉस्ट सिटीज़ ये एक मॉड है जो मैंने यहाँ पर इंस्टॉल कराया है आपको, यहाँ पर आप डन कर सकते हैं। लेकिन मैं लॉस्ट सिटीज़ नहीं खेल रहा हूँ, यहाँ पर मैं बिना लॉस्ट सिटीज़ के मैप का खेल रहा हूँ, ताकि मैं आपको सही और अच्छी मतलब कि एक्सप्लोरेशन दिखा सकूँ इस मॉड के। तो यहाँ पर मैंने क्रिएट न्यू वर्ल्ड के ऊपर क्लिक कर दिया है, तो मेरा यहाँ पर वर्ल्ड क्रिएट हो रहा है। इस वर्ल्ड को पूरी तरीके से क्रिएट होने देते हैं। तो यहाँ पर मेरा वर्ल्ड भी क्रिएट हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको नए नए तरीके के यहाँ पर पेड़ नज़र आएंगे। और ये एक मॉड है जिससे आपका जो फॉरेस्ट है बहुत ज़्यादा डेंस हो जाता है और भी ज़्यादा घना दिखने लगता है। ये देखिए यहाँ पर आपको नए नए तरीके के एनिमल दिखेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो मतलब कि हम लोग जब इस पेड़ को काटते हैं तो हम लोग का इसका एनिमेशन कितना अच्छा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें एकदम रियल एनिमेशन लगता है जब इस, हम इस पेड़ को काटते हैं। और इससे आपको बहुत सारे लॉग्स और स्टिक्स मिल जाते हैं।
उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें हमारा पहला पैरासाइट दिख चुका है, जो है यहाँ पर हमारा इन्फेक्टेड पिग पैरासाइट। इन्हें भी मारना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, ये भी बहुत तेज़ भागते हैं और इनका भी डैमेज बहुत ज़्यादा है। और इन्हें मारना मतलब कि नॉर्मल पैरासाइट से थोड़ा ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि ये उस पैरासाइट से थोड़े ज़्यादा ही ताकतवर होते हैं और ये एक एक करके फैलते रहते हैं। इनके जो इनकी कोई लिमिट नहीं है फैलने की, आप इन्हें कंट्रोल नहीं कर सकते अगर ये फैलना स्टार्ट हो गए तो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रात होने लगी है और मेरे तरफ हर हर तरफ मेरे यहाँ पर पैरासाइट्स भरे हुए हैं, नए नए तरीके के पैरासाइट्स है, काउ पैरासाइट्स है, ह्यूमन पैरासाइट्स है, पिग पैरासाइट्स है, हर तरफ से पूरी तरीके से भरे हुए हैं, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं रात होने पर और भी ज़्यादा पैरासाइट्स मेरे पीछे आ चुके हैं और मैं इनसे लिटरली यहाँ से भाग नहीं सकता, क्योंकि इनकी स्पीड वाटर में भी बहुत ज़्यादा है, मतलब कि इतनी भी नहीं है लेकिन बहुत ज़्यादा है एक्चुअली। और इनसे भाग पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है क्योंकि इनकी स्पीड भी बहुत ज़्यादा है। और अगर ये आपको दो बार मार दिए ना भाई साहब, आपका गेम मतलब उसी वक्त खेल ख़त्म, आप वहाँ पर वापस से रिस्पॉन होना होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हर तरफ भरे पड़े हैं एकदम, मतलब मुझे मार डालेंगे ऑलमोस्ट। सो अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ आपसे नई और अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।